वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में Geography के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में यहाँ पर हम जानेंगे, बट उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़ जाइए। डेली बेसिस पर आपको एक टारगेट प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। अब ये टारगेट आपका किसके लिए है? समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए। सो, अगर आप इस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो डेली बेस पर जो आपको टारगेट दिया जाए उस टारगेट को अचीव करिए। और नेक्स्ट 24 आवर्स में ये जो वीडियोस यहाँ पर आ रहे हैं इन्हीं से रिलेटेड आपको टारगेट दे रहा हूँ, आप कहीं से पढ़िए जहाँ से आपका मन करे। उसके बाद जो आप ये क्वेश्चंस यहाँ पर देख रहे हो इन क्वेश्चंस को ट्राई करना। आज जो वीडियो अपलोड हुआ है उसमें मैंने बात करी है बायोस्फीयर रिजर्व्स की, ठीक है। अभी आप जो है बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में पढ़िएगा, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर कवर अप आज करेंगे और कुछ कल करेंगे। जहाँ से मन करे, मतलब ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी यूट्यूब चैनल से जहाँ से मन करे वहाँ से बायोस्फीयर रिजर्व्स कंप्लीट करिए और उसके बाद यहाँ पर आकर इन क्वेश्चंस को ट्राई करिए। इससे होगा ये कि आपको डेली बेसिस पर पता होगा कि आपको नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर क्या कुछ करना है। उसका वीडियो मैंने डाला हुआ है चैनल पर, उसको देखिएगा, आज ही अपलोड करा है अभी एक डेढ़ घंटे पहले। सो, उस वीडियो को कंप्लीटली सुनिएगा, जो आपको टारगेट असाइन किया गया है उस टारगेट को अचीव करिए और यहाँ पर आकर क्वेश्चन जरूर ट्राई करिए। इस तरीके से आप अपनी तैयारी को बहुत बेहतर बना सकते हैं दूसरों के कंपैरेटिवली, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि कब क्या करें। वो इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि अब क्या करें, अच्छा ये हिस्ट्री पढ़ ली, चलो अब आज हिस्ट्री पढ़ लेते हैं, फिर कल Geography पढ़ लेते हैं। इस तरीके से नहीं होगा। सो पूरा आपको प्लान्ड तरीके से बताया गया ताकि आप सक्सेस को अचीव कर पाएँ। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहला मैं नाम लूंगा स्मिता गुप्ता का। उन्होंने जो लास्ट वीडियोस आए थे उसमें मैंने क्वेश्चंस पूछे थे, उन क्वेश्चंस के आंसर किए हैं, that is why मैं उनका यहाँ पर नाम ले रहा हूँ। इसके अलावा कुर्बान खान एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने आंसर्स किए थे। और इसके अलावा राजेश, इन्होंने यहाँ पर आंसर्स किए थे। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग भी यहाँ पर जो क्वेश्चंस पूछे जाएं इन बिटवीन द वीडियो उसके आंसर्स ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे ऊंचा और सबसे उत्तरी बायोस्फीयर रिजर्व्स है। मतलब दो चीजें हैं, सबसे पहली बात सबसे ऊंचा है, दूसरा सबसे उत्तरी है। अब ये कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है? अब ये शेषाचलम पहाड़ी है, ये कोल्ड डेजर्ट है, ये पन्ना है, या फिर ये कच्छ का रण है। सो, मुझे लगता है कि आप लोग एकदम सही समझ रहे हैं, कोल्ड डेजर्ट ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये सबसे उत्तरी है और सबसे ऊंचा है। एग्जैक्टली इसकी लोकेशन क्या है आपका? हिमाचल प्रदेश, याद रखिएगा।
किलोमीटर की हाइट, मतलब सात हज़ार सात सौ सत्तर किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर एरिया में ये फैला हुआ है। इसके बाद शेषाचलम पहाड़ी की बात करें तो ये कहाँ पर है आपका? आंध्र प्रदेश में। इसके बाद पन्ना की बात करें, आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा एमपी में है। कच्छ के रण की बात करें, नो डाउट आपको 100% पता होगा गुजरात में, ठीक है। तो इनका लोकेशन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व या हम कहें कि जीव मंडल निश्चय, ये निम्नलिखित में से कौन सा है? अब ये डिब्रू सैखोवा है, ठीक है, या फिर आपका ये सिमलीपाल है, या फिर दिहांग दिबांग है, या फिर ये पंचमढ़ी है। सो यहाँ पर बात हो रही है कि इसकी सबसे छोटे की। अब अगर हम बात कर रहे हैं डिब्रू सैखोवा, ये जो है आपका असम में है और ये मात्र सात सौ पैंसठ स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है। सिमलीपाल ये आता है आपका उड़ीसा में।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
दिहांग दिबांग की बात करें, ये अरुणाचल प्रदेश का है। इसके बाद पंचमढ़ी की बात करें, आई होप 100% आपको पता होगा मध्य प्रदेश का है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहां पर आपसे पूछा गया है कि भारत का पहला जीवमंडल निश्चय या फिर बायोस्फीयर रिजर्व निम्नलिखित में से कौन सा है? अब ये नंदा देवी है, नोकरेक है, नीलगिरी है या फिर ग्रेट निकोबार। सो यहां पर हमारा आंसर क्या आएगा? ऑप्शन सी यानी कि नीलगिरी। अब कमेंट सेक्शन में आप लोगों को बताना है, जब हम नंदा देवी की बात कर रहे हैं, नोकरेक की बात कर रहे हैं, नीलगिरी की बात कर रहे हैं या फिर great Nicobar, so exact location इनकी क्या है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। आंसर तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि नोकरेक जो है ये है आपका सबसे पहला हिंदुस्तान का बायोस्फीयर रिजर्व।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दो यहाँ पर आपको लिस्ट दे रखी है, एक तरफ आपको बायोस्फीयर रिजर्व दे रखे हैं और एक तरफ दिया हुआ है स्टेट, और यहाँ पर आपको फाइनली नीचे एक कोड दिया हुआ है, उस कोड से इसको मैच कराना है। सो यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम बात किसकी करें, मानस की, ठीक है। तो मानस असम में है, आप सबको 100% पता होगा। मन्नार की खाड़ी की बात करें तो ये कहाँ पर है आपका, तमिलनाडु में। इसके बाद कंचनजंगा की बात करें सिक्किम में, और कच्छ के रण की बात करें तो गुजरात में। तो कोड हमारा क्या होगा, 2143, 2143, ये यहां पर हमारा कोड आएगा। अच्छा ये बताइएगा कि अगस्त मलाई ये कहां पर है, ठीक है, ये कौन से स्टेट में है अगस्त मलाई। इसके अलावा अचन कमार ये जो है कहां पर है, ये दो आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं। अच्छा यहां पर एक क्वेश्चन और बताइएगा, जब हम यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज नेटवर्क की बात करते हैं तो उसमें कौन-कौन से बायोस्फीयर रिजर्व हैं इंडिया के, जो कि मेघालय के हैं और उसके अंदर शामिल है, ठीक है, उस लिस्ट में, ये बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान ये कौन सा है। अब ये जिम कॉर्बेट है, ये गंगोत्री है, ये नंदा देवी है, या फिर ये फूलों की घाटी है। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन ए, यानी कि जिम कॉर्बेट, ये इंडिया का पहला नेशनल पार्क है। उत्तराखंड की ही अगर हम बात करें तो उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट है, गंगोत्री है, गोविंद है, इसके अलावा आपका नंदा देवी है, राजाजी नेशनल पार्क है, फूलों की घाटी, ये सब आपके कहाँ पर हैं, उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान यानी कि smallest national park of India ये कौन सा है। अब ये आपका नॉर्थ बटन द्वीप है, रानी झांसी मरीन है, या फिर ये सैडल पीक है, या फिर साउथ बटन द्वीप है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका, साउथ बटन द्वीप, जो कि मात्र 0.3 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। और इसकी लोकेशन क्या है ये जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ये है कहां पर, आप लोगों से मेरा प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहां पर आपसे पूछा गया है कि भारत का सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है ये कौन सा है। ये सलीम अली है, ये डाचीगाम है, ये हेमिस हाई है, या फिर ये आपका किश्तवाड़ है। तो इसमें जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका, ऑप्शन सी, यानी कि हेमिस हाई। ये जो है लेह में लोकेटेड है और ये इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यानों की अधिकतम संख्या है। अब ये मध्य प्रदेश है, केरला है, तमिलनाडु है, या फिर ये राजस्थान है। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, एमपी, यानी कि मध्य प्रदेश। इन टोटल कितने हैं, 10। अब वो कौन-कौन से हैं, बांधवगढ़ है, फॉसिल है, इसके अलावा कान्हा है, माधव है, पेंच है, पन्ना है, संजय है और सतपुड़ा है, वन विहार है और दिनसौर है। ये सारे आपके कहाँ पर हैं, तमिलनाडु में। केरला और, सॉरी मध्य प्रदेश में। केरला और तमिलनाडु की बात करें उनमें छः छः नेशनल पार्क हैं। केरला में अन्ना, अनामुडी है, अराविकुलम है, इसके अलावा माथी केतन शोला है और परम्बी कोला कुलम शोला है, इसके अलावा पेरियार है और साइलेंट वैली है। ठीक है, चलो इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दो लिस्ट दे रखी है, एक तरफ आपको नेशनल पार्क दिए हुए हैं, एक तरफ आपको स्टेट दे रखा है, नीचे कोड दिया हुआ है, उस कोड से आपको इसको मैच कराना है। राजा जी की बात करें, अभी हमने देखा है उत्तराखंड स्टेट में है। वन विहार की बात करें तो वन विहार ये आपका पड़ता है मध्य प्रदेश में। इसके अलावा संजय गांधी नेशनल पार्क की बात करें तो इसका जो लोकेशन है वो कहाँ है, महाराष्ट्र। और इसके अलावा मृगवानी की बात करें तो कहाँ है, तेलंगाना में। सो कोड क्या होगा हमारा, two one four three, that will be the code. इसके बाद मूव ऑन करते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड, और आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट है अभ्यारण्य संरक्षित क्षेत्र है, जबकि नेशनल पार्क की बात करें तो ये आपका वास उन्मुख यानी कि हैबिटेट ओरिएंटेड होता है। जबकि अगर दूसरे स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972, ये ईयर ज़रूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में सेवरल टाइम्स ये पूछा गया है। सो, इसमें आपको बताना है कि इसमें सात अनुसूचियां हैं जो भिन्न भिन्न स्तर पर संरक्षण देती हैं। तो क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं? तो बिल्कुल सही बात है, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। आंसर क्या आएगा, ऑप्शन सी। सो दोस्तों इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे हैं आई होप आप लोग ज़रूर आंसर करेंगे। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। डेली बेस पर शाम को आपको टारगेट प्रोवाइड किया जाएगा समीक्षा अधिकारी का, उस टारगेट को अगले 24 घंटे में ज़रूर अचीव करिएगा। सो have a nice day, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.